प्राइटरी डिपार्टमेंट के द्वारा दिया जाता है और वह खाने न मतलब पेशेंट की डाइट के अकोडिंग ही बनता है और उसकी डिजिस कंडिशिन के अकोडिंग बनता है निचला फॉस्पीटल इंजिनीरिंग जो इंजिनीर वर्कर होते हैं ट्रांसपोर्ट का काम यसका होता है जैसे आउस्ट ऑंबुलेंस सर्विसीज है या एक्सेक्टर तो फोस्फोर्ट सर्विसीज हमारी उटिलिटी सर्विस के अंतर आती है अगे हैं डिपार्टमेंट इन होस्पिटल तो होस्पिटल तो पता चलेगा तब भी तो होस्पिटल में पेशेंट अपनी सेवा ले पाएंगे अगे हैं डिपार्टमेंट इन होस्पिटल तो होस्पिटल में कितने डिपार्टमेंट होते हैं तो सबसे पहला है आउट पेशेंट डिपार्टमेंट उसके बाद है इन पेशेंट इपार्टमेंट उसके बाद है स्पेस्लिटी डिपार्टमेंट तो आउट पेशेंट रिजरा फर्स्ट पाइल्ट फॉंट्ट बीट्वीं पेशंट एंड फ़ोस्पिटल वे हर पीपर कम वीद है प्रॉब्लम एंड फोर चेकप तो सबसे पहले क्या होता है कि वह एक जो आपशेंट लेटमेंट फॉरस्ट फॉइंट है किसका का बीट्वीं एक पेशंट पेश बीपार्टमेंट के अंदर होता है आगे इंट पेशांट डिपारटमेंट में क्या हुता है कि पेशेंट को प्रोब्लम होती है वह कुछा चेकप के लिए आता है और मेडिशन लेता है और चला जाता है और इन-patient में क्या होता है कि patient को ज्यादा दिक्कत होती हैं और उसको ना hospital में admit कर लेते हैं ठीक है उसको in-patient department भोलते हैं क्या होता है कि यदि किसी patient की serious गंभीर condition है and need bad rest और उसको bad rest की जरूरत है then the patient is admitted to a hospital प्रीज होट पापंत सुब प्रीज धाल न को डिपाट्मर अज़िस जीरिये से स्पेसिलेश्टी डिपाय्टमेंट प्रीज लेखितं सकतु को बढेता है च्छ॥ा आगे है इस पेसलीटी टिपाटमेंट इस। एससे यस्थि डिपाटमेंट होटे हैं एक Emergency Department जहांपर Emergency patient आते हैं इमिडियेट्टीरिट्मेंट जिनकों immediate treatment की जरूर तो हती है इन Emergency Department accidental cases आते हैं ठीके come for First-hand treatment and it is considered as an active department ठीके जो Emergency Department होता है वो बहुत ही active department होता है वहाँ पर Emergency Patient आते हैं जैसे कि road accident वाला हो गया या पोजिजन जिसने जहर निकले रखा हो या क्या कहा सकते हैं बार नियर की जल गया हो ठीके जिसको एया हल्ट अगया हो उसको तो जो अमजेंसी कंडिशन के साथ आता है उसको अमजेंसी डिपार्टमेंट में रखा जाता है और ये एक बहुत एक्टिव डिपार्टमेंट जहां पर जल्द से जल्द पिशंट की केर की जाती हो उसकी लाइप को生活 सेवर किया जाता है कि सर्जी के सिर्जी कर डिपार्टमेंट जहां पर wyp Takes a तेफिके जहां पर किसी भी न कि सर्जिरी की जाती है डियागनोस्टिग पहराव टर्근 मेडिकल दीपारड्मेंटप कोई यहां do window पहता है यहां कोई這種 business region यहां पर होती है दो सदाइए ने जहां पर जाती है झालतके मेडिकल डिपारड्मेंट डीपार्डमेंट परोषण मेंदिशन चलती है जिनके रोज या डंगु अखेकट्रा इनकी वगर्या को तैके इसे पेशेंट को ज gerek अधिसको अग्जा निलोकरती परोषण मेंदिशन को मेडिकल की चाथी हैं स existent कि government अपनी पर नंती का मतलब क्या होता है। आमर्जेंसी मतलब क्या होता है। अपनी बीग में कोहता है। तो यह सारी चैपनी नोटबुक में आप लिख लेना आगे है उप्थालमोलोजी डिपार्टमेंट निप प्रोवाइड इन पेशें एंड आपशेंट सर्विसीज फोर ट्रीटिंग आई डिज्स आई डिज्स पो ट्रीट करने के लिए जो है उप्थालमोलोजी डिपार्ट विवेंट बोलते हैं अब हैं ऑनकोलोजी ऊजिए अनकी दिपार्टमेंट प्रोवाइड काउंस्लिंग और नोग ट्रम ट्रीटमेंट टू कैंसर पेशेंट जहां पर लम्बे समय से कैंसर पेशेंट का टीटमेंट चलता है वो उसको अच्पोषड मैंगे हैं एंट यहार नोस और ठेमेंट निपार्टमेंट इनकी देपार्टमेनट प्रोवाइट डीज नौसक्ति आज़नगेकृ यह जाते हैं इंट डीपार्टमेंट-मॉलते हैं। निउरोलोजिकल डिपार्टमेंट यहां डील की जाती हैं अगर किसी को brain trauma है ठीक है इनकी brain trauma इनकी tumor है या फिर कोई भी चोट लगी हुई है brain में ठीक है कोई भी complication रखी है brain की ठीक है तो उसका जो treatment होता है वो कहां होता है neurological department के अंदर होता है तो next हमारा orthopedic ortholated to bones ठीक है अगर हमें कोई भी इलाज करवान है तो हमें कहां जाना पड़ेगा orthopedic department में जाना पड़ेगा और orthopedic department कौन सा होता है डिस डिपार्टमेंट प्रोवाइट ट्रीटमेंट टू आल मस्कुलोस्केल्टल इंजरी यानि कि मस्कुलोस्केल्टल लेटेट कोई भी इंजरी होती है तो हमें कहां जाना पड़ेगा orthopedic department में जाना पड़ेगा नेक्स्ट है हमारा यह दो सेफेशलिश्टी डिपार्टमेंट की तो एक आपागण ब्राग कर सब्सक्राइप यानिन ग्रतूत्तेी प्रोव प्राटमेंट काम करते है तो सीकरट्री डिपार्टमेंट में Hmm क्लम रखतें START motivated Hum treatment and rehabilitation of mental disorder जिसको mental disorder होते हैं disorder यानि कि कोई भी अबनॉर्मलीटीज तो उसको कहां रखा जाता है साइकाटिक डिपार्टमेंट में रखा जाता है आगे है गाइनकुलोजी तो गाइनकुलोजी क्या होता है किस से लेटीड होती है फीमेल रिप्रोड़क्ती ओर्गन्स यानिक कि लेडिज कोई भी रिप्रोड़क्टीव ओर्गन्स巴 yaş Hubu तो गाइनकुलोजी डिपार्टमेंट में जाना और गाईनेकलोजी देपार्टमेंट प्रोवाइट इन पेशंट अाउट पेशंट पाल्ट मेस्था उजु Fi फिमेल पेशेंट को आउट पेशेंट और इन पेशेंट सर्विस प्रोबाइड करता है तो इसको गाइनोकलोजी डिपार्टमेंट बोलते हैं